आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर पराठा। मैंने अमूल का पनीर लिया है, 200 ग्राम के लगभग है। आपको जितनी क्वांटिटी में पराठे बनाने हैं उस हिसाब से आप पनीर ले सकते हो। पनीर को हमें अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया और बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये अपनी पनीर की स्टफिंग एकदम रेडी है पराठा बनाने के लिए। डो को मैंने पहले से ही रेडी करके रखा हुआ है। आप थोड़ी देर पहले डो रेडी करके रखोगे तो पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे। इस तरह से आपको गोल आकार में रोटी को बेल लेना है। इसमें एक या दो स्पून जितना स्टफिंग डालेंगे, ज़्यादा डालोगे तो फट जाएगा पराठा। आपको चारे कोन, चारों कोनों अच्छे से पैक कर लेने हैं और इसको हम चौरस आकार में बनाएंगे। आप चाहो तो इसे त्रिकोण में भी बना सकते हो, लेकिन इस टाइप का पराठा बहुत ही बढ़िया लगता है। इसे हमें अच्छे से ऐसे बेल लेना है। पैन पे थोड़ा सा बटर लगाएंगे और पराठे को हम अच्छे से सेक लेंगे। आपको दोनों साइड से पराठे को अच्छे से सेकना है, एक भी पार्ट कच्चा नहीं रहना चाहिए। अब हम इसको दूसरी साइड से भी पलटेंगे। देखिए अपना हल्का सा सुनहरा हो चुका है। इसी साइड भी हम अच्छे से बटर लगाएंगे और चारों साइड नीचे तवे के नीचे भी बटर लगाएंगे। अच्छे से बटर से ग्रीस करके उसे अच्छे से पकाएंगे। आप ऐसे ऐसे दबा के प्रेस भी कर सकते हो। देखिए हल्का सा ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। वापस एक बार और बटर लगाएं। बटर आप भरपूर लगाना, आप चाहो तो ऑयल में भी बना सकते हो, घी में भी बना सकते हो, आपकी जो इच्छा हो। देखिए अपना एक साइड से पराठा बन के एकदम रेडी है, कितना बढ़िया लग रहा है। दूसरी साइड से भी इतने ही अपने सुनहरा करेंगे। देखिए फ्रेंड, तो अपना पराठा बन के एकदम रेडी है। तो ये अपने सर्विंग के लिए एकदम परफेक्ट है। चलिए आइए तो इसे प्लेट में सर्व के लिए रखते हैं। हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चटनी और सॉस। आप चाहो तो दही अचार के साथ भी सर्व कर सकते हो। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं।